सो हेलो दोस्तों, free fire का और एक नया वीडियो में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ एम पाँच सौ से किस तरीके से आप One Tap Headshot मारोगे। सो भाई लोग, आप लोगों को पता है क्लास कॉट मैच में जब फर्स्ट राउंड चलता है उस राउंड पे आपको एम पाँच सौ मिलता है और आपको जी एटीन मिलता है, और उसी राउंड पे आपको एम पाँच सौ से हेडशॉट मारने का मज़ा ही कुछ अलग होता है। सो भाई लोग, आप एम पाँच सौ से One Tap Headshot नहीं मार पाते हो तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को कंप्लीट देखने। इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आप इजीली एम पाँच सौ से One Tap Headshot लगा सकते हो। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, और वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके जरूर बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और दोस्तों टिप्स एंड ट्रिक का वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है, एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो भाई लोग, मैं आप लोगों को जो भी चीज़ें बताने वाला हूँ ध्यान से मेरी बात को सुनना। सबसे पहले आप लोगों को बता दूं, आप एम पाँच सौ से One Tap Headshot मारने का कोशिश कर रहे हो तो हमेशा एक चीज़ ध्यान देना, कभी भी यहाँ पर शॉर्ट रेंज पे फाइट नहीं लेना है। हमेशा आपको मिड रेंज या लॉन्ग रेंज पे आपको फाइट लेना है। थोड़ा सा आपको लॉन्ग रेंज पे फाइट लेना है और आपको यहाँ पर ड्रैग करना है, ठीक है ना। ड्रैग करने के बाद इंस्टेंट आपको गन को स्विच करना है। यहाँ पर मैं देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने एक गन स्विच बटन यहाँ पर ऐड किया है। तो यहाँ पर मैं ड्रैग कर रहा हूँ, ड्रैग करने के बाद इंस्टेंट मैं इधर गन को स्विच कर रहा हूँ। गन को स्विच करने के बाद इजीली गोली जाकर हेड पे लग जाएगा। गन को स्विच करने के बाद गोली यहाँ पर रिक्वायर नहीं करता है, जिसके वजह से यहाँ पर गोली जाकर हेड पे लगता है। तो आपको यहाँ पर एक गन स्विच बटन आपको यहाँ पर ऐड कर लेना है। सो भाई लोग, और एक चीज़ हमेशा आपको ध्यान में रखना होगा, जब भी आप मिड रेंज या थोड़ा सा आप शॉर्ट रेंज पे फाइट ले रहे हो तो हमेशा आपका एम एनिमी से दूर रखना है। सबसे पहले इस क्लिप को आप ध्यान से देख लीजिए, एनिमी मेरा सामने है और यहाँ पर मेरा एम देखिए, एम एनिमी से कितना दूर है। और यहाँ पर से मैंने सीधा ड्रैग किया, ड्रैग करने के बाद देखिए यहाँ पर गोली जाकर हेड पे लग चुका है। तो हमेशा आपको थोड़ा सा दूर रखना है एम। जब भी आप शॉर्ट रेंज या थोड़ा सा मिड रेंज पर फाइट ले रहे हो तो एम एनिमी से थोड़ा सा आपको दूर रखना है। दूर रखने के बाद यहाँ पर ड्रैग करने के बाद इजीली यहाँ पर वन शॉट लग जाएगा। सो भाई लोग, मान लो एनिमी आपसे दूर है तो आपको एम कहाँ पर रखना है। सबसे पहले एम आपको उसी जगह पर रखना है एनिमी जहाँ पर है, एनिमी के बॉडी के ऊपर एम रखना है, उसके बाद आपको ड्रैग करना है। तो इस क्लिप को यहाँ पर आप देख सकते हैं एनिमी मेरे से कितना दूर है और मेरा एम देखिए, मैंने यहाँ पर रेड हुआ तभी मैंने यहाँ पर ड्रैग किया। देखिए ड्रैग करने के बाद गोली जाकर हेड पे लग चुका है। तो आपको एक चीज़ को हमेशा ध्यान देना है, जब भी आप मिड रेंज या गाइस शॉर्ट रेंज का फाइट ले रहे हो तो आपका एम हमेशा वाइट रखना होगा, ठीक है। और एनिमी आपसे दूर है तो आपका एम हमेशा रेड होना चाहिए, तभी आपको यहाँ पर ड्रैग करना होगा। ड्रैग करने के बाद इजीली One Tap Headshot लग जाएगा। सो भाई लोग और एक मिस्टेक बहुत सारा भाई लोग यहाँ पर करते हैं, जब भी यहाँ पर आप ड्रैग करते हो, यहाँ पर आप जॉयस्टिक को मूव करते हो, इस जिस तरीके से मैं इधर कर रहा हूँ आप ये मिस्टेक करते हो हमेशा। गाइस जब भी आप वन शॉट लेने की कोशिश कर रहे हो हमेशा आपका कैरेक्टर स्टील होना चाहिए, सीधा आपको खड़ा रखना होगा, उसके बाद ड्रैग करना होगा, ड्रैग करने के बाद इंस्टेंट आपको गन को स्विच करना होगा, ठीक है, तभी यहाँ पर वन शॉट लगता है। तो इस मिस्टेक को आप कभी भी मत करना, जॉयस्टिक को यहाँ पर मूव मत करना, कैरेक्टर को हमेशा आपको स्टील रखना है और उसके बाद आपको ड्रैग करना है। सो भाई लोग यहाँ पर आप देख सकते हो जब भी मैं इधर एम पाँच सौ से वन शॉट लगा रहा हूँ, मेरा जो कैरेक्टर है हमेशा स्टील है, मतलब सीधा यहाँ पर खड़ा रह के मैं इधर ड्रैग कर रहा हूँ, तभी गाइस यहाँ पर वन शॉट लग रहा है। आपको जॉयस्टिक को यहाँ पर मूव नहीं करना है, कैरेक्टर को आपको मूव नहीं करना है, मूव करने से यहाँ पर वन शॉट नहीं लगता है। हमेशा आपको सीधा खड़ा रह के आपको सीधा ड्रैग करना है, ड्रैग करने के बाद इंस्टेंट आपको गन को स्विच करना है। गन को स्विच करना बहुत ही ज़रूरी है, तभी यहाँ पर वन शॉट लगता है। गन को स्विच करने के बाद यहाँ पर गोली रिकॉइल नहीं करता है, जाकर गोली हेड पे लगता है। तो गाइस इस चीज़ को जाकर आप ट्रेनिंग के अंदर प्रैक्टिस कर सकते हो, जो भी चीज़ें मैं आपको बताया जाकर आप ट्रेनिंग के अंदर प्रैक्टिस कर सकते हो। धीरे धीरे यहाँ पर आपको वन शॉट लगना स्टार्ट हो जाएगा। एक दिन में आप गाइस यहाँ पर हर एक बंदे को वन शॉट आप नहीं मार सकते हो, थोड़ा सा आपको यहाँ प्रैक्टिस का ज़रूरत है। प्रैक्टिस करने के बाद इजीली आप हेडशॉट मार सकते हो। तो I hope guys ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और वीडियो आपको पसंद आई है जरूर से एक लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना, और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके जरूर बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।